Hello Friends, Welcome back to my channel once again रादे रादे आप सभी को जैसे कि आपको पता है हम बृिंदावन में आपको बृंदावन के दर्शन कराते हैं सादू संतों से आपको मिलवाते हैं और आपने बृंदावन में हमने आपको कई सादू संतों से मिलवाया है उनसे बाचीत किया और कई चीजों के बारे में आपको बताया भी है बहुत सारी वीडियो में हमने आपको सादू संतों से तो मिलवा दिया लेकिन आज हम आपको जिनसे मिलवाने जा रहे हैं डॉक्टर विशेख सर्मा जो की जो काम करते हैं वो हमारे शरीर से रिलेटेड है जो हमारे शरीर के अंदर जो शक्तियां होती हैं हम सब को पता है हम सब के शरीर के अंदर एक उर्जा होती है एक शक्ति होती है वो उन शक्तियों पर काम करते हैं उन शक्तियों को जागरित कर तो सबसे पहले आपसे जाना चाहूंगी जैसे मैंने शुरवात कि आप जो हमारी इस चरीर होता है जो हमारी बोडी होती है उम्हें शक्तियों पर आप काम करते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि पूरिष्ष्ठी एक उर्जा से बनी है कोई भी ऐसी चीज नहीं है, जिसमें उर्जा ना हो, जिना उर्जा के कोई भी चीज जिंदा नहीं है, किसी में positive उर्जा है किसी में negative उर्जा है, कहीं आप ने देखा हुआ कि आप किसी घर में जाते हैं, negative energy होती है, तो आपको अच्छा नहीं लगता हुआ जाने से, कुछ आप जैसे भीचार करते हो दीरे दीरे वीचार करते है और कुछ लोग ऐसे हैं जो लगता है कि जीवन में हम मिले हैं तो उनसे बात करने से अच्छा लगता यह सब और जा है पॉजिटिव और नगेटिव मैं जो काम कर रहा हूं वो शरीर में एक जो सुपर पावर चीज दिया है इश्वर ने वो दिया है हमारा सुपर पावर स सब्सक्राइब होगा झाइब करवार में है एक जागरत आप सभी लोग हम सभी लोग सभी कर सकते मेरा काम होता है कि कैसे कहां तक कैसे पहुचा जागरत जबीन देखए हूगा ूधंवरग कैसे पहुता जाए क्यूंकि जो लोग पॉजिटिवहों थे दातने हैं कि मैं देखने पें। तो उनका जीवन वैसे पॉजिटिव होता रहता है अब चक्तर क्या है कि हमारा एक कॉंसियस माइंड इसको हम चेतन मन कहते हैं जो जिस मन से आप मुझसे बात कर रहे हो कोशन कर रहे हो मैं जबाब दे रहा हूं यह सब कॉंसियस माइंड का दिन बर में ऐसे बहुत सारे का जाने वह समय क किय chiこの किया डिया खिंण हो जो इसे खानेटगे वह बत जीमन कुछ ऐसा वोड़ी मैं रहते हैं च 느ría expXWeb univers has from the जब हमारा बद्र होता है तो हमारा ब्रेन खाली होता है जैसे महाहूरे में लेकिन रहें दोछार पांश इनों मैमोरी दिलीट नेकिन कुछ चीजह ऐसी होती इसे तो हमने बहुत भरोसे के साथ देखा होता है बहुत उम्मीद के साथ भरोसे साथ द्रंटा के साथ देखा होता है जैसे कोई बच्चे का जलना क्योंकि उसको भरोसा हो गया कि गरम पानी है इसमा डालने से जल जाएगा वह कभी लाइफ में उसको नहीं भूलता क्योंकि जैस से कुछ चीजह आई हैं बच्छा कोई नीचा है कोई किसी से बर रहा है इतनी धृणता के साथ जो बन गई है वो पूर जनम में आती है लेकिन कुछ हमारी जीवन में हम बच्पन मैं बच्पन से देखते आएं घर में जो कि देखते आएं वह आपकी एक मैमोरी की रूप में पर्मानेंट मेमोरी के ग्रूप में सबकॉंसियस माइंड में बैठ गई है अच्छा वो जो सॉफ्ट्वेयर है उस सॉफ्ट्वेयर जो आप लैप्टव लेने जाते हो और दस लैप्टव लेते हैं आपका बच्छा गेम डालता है आप हो सकता है कुछ और टैली डालो कोई और सॉफ्ट्वेयर डालो आप वीडियो एडिटिंग डालते हो वैसी काम करता है ऐसी हमारा सबकॉंसियस माइंड है जैसा मेमोरी उसमें बन गई और इसलिए कहते हैं कि आप नगेटिब मत सोचो आप बार बार नगेटिब बोलोगे तो आपका दरवाजा खुलेगा और बार बार सोचने सोचने आपके मेमोरी सबकॉंसियस मेमोरी में एक नेगेटिब मेमोरी बन जाएगी और वहेक्टिब में convert होगी नगेटिव लोग आपकी life में आने लगेंगे नगेटिव चीजें आपके साथ में होने लगेंगे और यही मैं कहूं positive आप सोचो हाँ चलो ठीक है इशर जो कर रहा है अच्छे के लिए कर रहा है तब क्या होगा कि आपकी जीवन में positive लोग आएंगे positive चीजें होने लगेंगे आप उससे कहीं बाहर निकल जाओगे इसलिए हमेशा बोला है positive हम क्या कर रहे हैं जो अपने पेशेंटों के साथ में क्या कर रहे हैं उस दर एक therapy के द्वारा अच्छा subconscious mind open कब होता है जब आप सूने जाते हो ध्यान में जाते हो या आप meditation कर रहे होते हो आप समाधी में दीरे दीरे जाने लगते हो तब आपका subconscious mind open होता है या फिर बार बार वह बात है कहीं जाएं जैसे बच्छपन से बाते जाएं तो धीरा धीरे open होता है चला जाता है लेकिन रात में सोने से पहले से लिए कहते हैं कभी negative नहीं सोचन में लगता है हम क्या कर रहे हैं कि एक therapy के द्वारा धीरे धीरे आपके चेतन मन को conscious mind को सुला देते हैं और subconscious mind open कर देते हैं फिर जैसा हमें memory बनानी होती है हम वैसी memory बना देते हैं उसी के द्वारा हम बहुत सारी चीजे लाइफ में पेशेंटियों के साथ में करते हैं और वैसे action में convert हो जाती है जैसे आपने बताया हमारे सरीर में जो शक्तिया होती है आप उन्हें जागरेत करते हैं उनको जागरेत करने के बाद क्या response होता है positive negative या हमें किस तरीके का फायदा होता है उससे हमारी lifestyle पर क्या फार्क पड़ता है हमारे साथ क्या अच्छा हो सकता है उस चीज को किस तरीक कर सकते हैं और जैसी कोडिंग उसके ब्रेन में होगी वैसे ही action में convert होने लगेगा हम इस therapy के द्वारा क्या करते हैं कि पेशेंट को इस therapy द्वारा एक तो body mind जब भी subconscious mind जागरत होगा आप सोते तो क्या होता है relaxation होता है mind और body कितना ही pain हो रहा हुता है headache हो रहाता है सुबह हम इस therapy के द्वारा पेशेंट को एकदम body और mind relax करते हैं और coding देते हैं इसके द्वारा पेशेंट को नीद भी अच्छे आने लगती है अच्छा deep sleep में जाने लगता है जब आठ गंटे सोएं लेकिन deep sleep में जाकर सोते हैं उनका जो behavior है रिलेक्स हो जाता है बड़े रिलेक्स हो के बात करते हैं जो बात बात पर irritation हो रहा था कि कि सारे लोगों को रिलेक्सेशन नहीं है बाड़ी में तो वो इरिटेट होते हैं तो इरिटेशन खतम हो जाती है इस therapy द्वारा इसके बाद जैसा हम चाहें वैसा code कर सकते हैं किसी को हम सिरदर्द के लिए code कर रहे हैं बच्चों के लिए पढ़ाई में कर रहे हैं meditation जो लगा के meditation करना है हमारे साथ में जैसा मैं कहूंगा वैसे करते चले जाना फिर देखेंगे शरीर में और जाए आने लगेंगी अंदर के चक्रों की energy अभी आप आख बंद करेंगे कुछ दीखता है आपको आंके बंद करने काला काला दीखता है जैसे meditation लेंगे 10 में से 9 तो माइंड को कोड करने के दुआरा क्या हम किसी को positive चीज भी सिखा सकते और negative भी सिखा सकते बिल्कुल negative सिखा सकते इसका अच्छा एक मैं उधारण देता हूं आपको बड़ा अच्छा और नाम के साथ में देता हूं कोड करते हुए मेरे एक मित्र है बेबे कानन कर रहे हैं तो आप सही बात कह रहे हूं मैं लगा क्या हो गया बोले कुछ दिन पहले एक लड़का था करी बीस-बाइस साल का और आतंग बादी गत्यविदियों में लिप्त पाए गया था पुलिस उसके पीछे लगी थी एक उसके घर में उसको घेल लिया सारे तरप से सर बीस-बाइस साल के हो और ज्यादा कोई दिक्कत भी नहीं है एक-दो साल की जेल होगी तुम सरेंडर कर दो अच्छा आप यह बताईए धर्म किसके लिए बनाए जीने के लिए धर्म के लिए जीना है मैं तो सोच कता हूँ जीने के लिए एक इनसान आया है तो वो कैसे जीए इसलिए धर्म बनाए लेकिन उस उसने जब कहा कि अच्छा कितने पुलिस वालों ने गेल लिया तो उन्होंने कहा कि 20-20 लोग उने गेल लिया है बुले अगर सरेंडर नहीं करूँ तो क्या होगा उसने बुला से लिए निकलों गए अतंगवादी और तो कहीं नहीं आपको मार नहीं पड़ेगा जब नहीं निकलों आप दूसरे हम लाख़ वावन पढ़ाई करवाओंगा सब काम करवाओंगा जीने के लिए धर्म है तो आपकी लाइप पड़ी है आपके बच्चे हैं आपकी फैमिली है तो उसने ये एक बात कि अच्छा मेरे को सब पुलिस वाले गेलिये तब तो मैं मर जाओंगा तो नहीं मानोगे तो यह होगा तो बोले मेरे को बहुत अच्छी खुश्वू आने लगी है और सामने से मेरे को बात नहीं कर रहा हूं जो उस बंदे ने बात क कोई और बड़ी अच्छी खुश्वू नजर आने लगी है क्योंकि यह चीज उसके माइंड में कोड की यानि की बच्पन से उसको एक चीज सिखाई गई थी क्योंकि वह बता रहा है उनको कि बच्पन में मुझे बोला गया धर्म के लिए जिस दिन मरोगे तो मैं यह ऐसा अध्मोस्पियर नजर आएगा तो इसके लिए मैंने एक थेरपी भी बनाई है इसमें भी कह सकते हैं जो गर बच्पन में उससे कहा गया कि ऐसा नजर आएगा तो उसको विश्वास कितना है बिना बिस्वास के तो सब कॉंसिएस माइंड में कुछ बना नहीं मैमोरी अगर चाहें टीचर ने चाहें आपके घरवालों ने क्योंकि आपके सब कौन से लेकर आपने पढ़ाया या किसी ने आपको सिखाया आप खुद अपने इसाब से कुछ नहीं कर पा रहे हो तो क्यों ना हम अपने बच्चों को उसी का फाइदा उठा के उनके ब्रें को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर रहे हैं और उनको बहुत अच्छे रहे हैं तो यह आप किस तरहीके से करते हैं जैसे कोई स्टूडेंट है अब उन्हें आपके पास आना पड़ेगा नहीं आने की कोई आभिशक्ता नहीं तो वह किस तरीके से थेरेपी ले सकते हैं एक एप है प्ले स्टोर पे गूगल प्ले स्टोर पर एमर्सी थेरेपी या फिर वैप साइड है www.mrcttherapy.com वहां जाहिए और वहां जाकर बहुत दर्द के लिए अलग है body mind relaxation के लिए अलग है बहुत सारी है अब वहां जाके उसको एम रोल कर सकते हैं और ऑर एक साल के लिए हम कुछ चार्ज लेते हैं उसका और एक साल के लिए बच्चे को एड करना कुछ भी नहीं है आप कहते हैं बच्चे को सुबह चार बज़े उठ लगता है और आप देखेंगे बच्चों के बहुत जैसे हम चाहिए वैसे हम कर सकते हैं तो मतलब आपकी कहने का मतलब यह जिस तरीके से जो आप माइंड को कोड़ करने की बात करें इस तरीके से जैसे कोई नेगीटिव है बेब कर सकते हैं लुई जैसे अच्छिते हैं में पिसी का फोटते हैं फोबिया निकाल सकते हैं हम इसी के आधार पे अपने पेशेंटों में स्मोकिंग चुड़ा रहे हैं क्योंकि उसके ब्रेन में बन गया अच्छा है हम स्मोकिंग टेबैको एलकोहल चुड़ा रहे हैं लेकिन शर्त वही है कि उसको यह करना हूँ उसको दर्वाजे तब खुलेंगे जब भरोसा होगा कि नहीं मुझे हम जबदस्ति किसी साथ कुछ नहीं कर सकते उसको चाहिए कि मुझे पढ़ाई में नंबर अच्छे लाने उसका दर्वाजा खुलेगा भरोसे का और सबकॉंसियस माइड ओपन हो जाएगा मतलब जैसे कोई है जिसको अपनी स्मोकिंग छोड़नी हो वो खुद छोड़ना चाहे तो आपके द्वारा थेर पहले जो मेरा स्मोकिंग के थे वह एंवीवियस डॉक्टर थे और उनका डॉक्टर बिक्रम मलिक उनका पहले का भी वीडियो पढ़ा है तीन दिन का कि मेरे मन नहीं कर रहा और तीन महीने बाद का उन्होंने वहां से वीडियो बनाकर मुझे बेजा है या अभी तक उन्हो होगा तो दीरे दीरे 5-10 परसेंट परसेंट दीरे दीरे काम होगा इसका एक उधारत है कि एक मेरे मिलने वाले थे तो उन्होंने कहा कि मैं चोड़ना चाहता हूं आज मुझे थेरेपी देचा थीक है उन्होंने क्या कर गलती से टेबेको की जगे स्मोकिंग की ठेशर नहीं काम करी आप आप पर इस साथ में हमे चैनल घुजो पर अब इच्छर हो द्रिक को मेने को जो मेरे फ्रेंड करते थे आराम से जा तो उन्हों यह बता था मैं तो नहीं बैटके आराम त outras झाल रहे मुस्त करें मादाकि अपर दो या तो इन तो हम स्मोकिंग के प्रती दोईश पैदा करा रहे थे वो ब्रेन ने कहीं ना कहीं समझ लिया था जबकि उनको करना टबैको था तो ऐसा नहीं हम जो बोल रहे हैं ब्रेन के लिए नहीं वो थेरपी काम आपके सबकॉंसियस माइन पर गर रहे हैं जो आपको भी नहीं पता है फिर उन्होंने दुबारा नहीं ली वो ले कि अच्छ ठीक है अम में दुबारा लोंगा लेकिन उन्होंने नहीं अभी तक नहीं ली कि वो पर्चेश करनी पड़ती है वो जे मिले भी नहीं लीनी लेकिन एक मुझे चीज समझ में आई कि अगर हम बच्चों को में चले जाते हैं पढ़ाई को लेके किसी भी चीज को लेके और आजकल के जो बच्चे हैं उनके पेशेंस तो मिलकुल ही नहीं आप कोई चीज कह दो या कोई भी मतलब फेंस कुछ भी कह रहें बहुत जल्दी गुस्रा कर देते हैं और इतनी कम एज में डिप्रेशन में बहुत जादा सोचना त्युक्त हैं बिलकुल थेरपी काम करेंगी बहुत सारे बच्चे इंट डिप्रेशन के वीडियो भी पढ़ें एक फीमेल लड़की आई थी ऐसे बहुत सारे पढ़ें कि मुझे इप्रेशन था बहुत सारे पेशेंट डिप्रेशन से निकल के आए लेकिन इस एक आपकी वीडियो से एक बात और कहना चाहता हूं कि हम लोगों नहीं बच्चों को बिगाड़ा है उनकी सारी बात जिद को पूरा करके उनको कभी भी मने नहीं करा जब कि हम आप और जिस एज में थे जब मांगते थे हमारे माबाप जरूर पैसा होता था लेकि ijn बमारियों को ठीक करते हैं इसमें अधियो चुर्य को टीक करतें तो थी 이 फ्रीआर बीमारियाय उफस्त रहने करें आहीं ही देखाई हम रहे करने लगती है पॉइसे बहुत महाँ इंजेक्शन है यह 500 रुपे का है और 500 रुपे ले ले लेते हैं तुरन्त खतम करेगा जैसे रिस्टिल वाटर लगाते हैं ब्रेन को पता चलता बड़ा अच्छा 500 रुपे का इंजेक्शन है और ब्रेन वैसे ही हार्मोन पैदा कर देता और पेन खतम ह आते हैं एक वीडियो भी पड़ा है पेशन को बुल रहा है मुझे वाइट वाइट तरल तरल मुझे दिखाई दिया कि मेरे हड़ी से होता हुआ नीचे जा रहा है सुन करने के लिए कि ब्रेन वैसे ही रेक्ट करने लगता है ऐसे हम शरीर का दर्द सारे दर्द तो हम कोई पॉल और भी भी बीमारी को अगर हम बना बाया इस बीमारी में ने तो दीरे धीरे हमारे हार्मोंज वैसी होने लगते इसलिए के है कि कुछ स्कुरह करता है आपके सैल्स को नहें बनाने के लिए हुआ हिसलिए हम बैसिकली जो काम कर रहे हैं ज्एन पेन में हैडेक की लिए इंसोम्निया, नीद में आना घंड काम करिये नुठी दूजायट्वाइक है मतलब आपके कहने का मतलब यह है जैसे आपने का कि डिप्रेशन या जो भी एंगाइटी बहुत सारी चीज़े होती है जिनको आप थेरेपी के द्वारा ठीक करते हैं जैसे आज कल के टाइम पर किसी को डिप्रेशन रोक्तर पास जाता है तो बहुत सारी मैडिसिन की वो मारे पास में जो की एंजाइटी की दवा ले रहे थे जिनकी दवा वन फोर्थ रह गई अभी बीजने में जो व्यक्ति खुद चलके यहां पर नहीं आपाता था उसको इतना डिप्रेशन था किसी को साथ भी लाता था आज वो अकेला आरा है और पेशेंट के हमें तो कर सकते उसने मन डरे तो आगर मंज को जीत लिए जिसने फिर पिर यह करना झाहिं YouTube इस सब दो ड्लैक्स रहाएं आपको नेंड तो बहुत सारे मने чेंज हो जाएका अभी हम आने वाले समय में और धारे reading ओड़नार है की जो लोगों को भूख ज्यादा लगती है तो क्या हम ब्रेन से उसकी भूख को कम कर सकते हैं अब याने वाले समय में एक थेरपी आजाएगी लेकिन जो हमने देखा है बॉड़ी जब रिलेक्स होती है तो डाइजेशन भी सही रहता है आप देखो जितने भी आईवीएस के पेशेंट हैं अब जब आप डिप्रेशन में हो इरिटेशन में खाना खा रहे हैं तो बॉड़ी में हर्मोंस के लाइजेशन में कैसे पैदा हूंगा अगर बॉड़ी रिलेक्स होगी तो अच्छी चीजें भी पचा लेंगा लेकिन आरवेद में कहा है कि आपका खाना और आपका बह्व ले लेंगे अगर हम depression में कोई हमें problem है जैसे कोई बच्चा है parents है तो parents सोचेंगे हमारा बच्चा कहा है पर लगा के therapy लेगा हमें काम करते हैं डॉक्टर पास ले जाते हैं उसे medicine दे देगा तो medicine खाके भी बहुत से लोग रहें depression medicine खाने हम ठीक हो जाएंगे मैं बहुत फाइदा हुआ और यह को आप therapy के दुवारा ठीक कर देते हो तो दोनों में क्या difference है और वहां क्या मतलब उसका जैसे आप therapy के दौरा इसमें आपको medicine वगारा कुछ देते नहीं हो तो जो medicine लेते हैं क्या उसके कोई side effect है आगे जाके देखिए अगर मानसिक रोग को आप देखो तो जो भी दबा दी जाती माइंड को रिलेक्स हम तो therapy से रिलेक्स कर रहे हैं वो नींद की दबा देते हैं रिलेक्सेशन की और जितने भी chemicals दबाएं कितने भी वर्ड में हैं वह हमारे लिए बने नहीं है आप continue खाओगे तो क्या होगा आपके blood का pH मैं नई चीज बता रहा हूं बहुत से डॉक्टर नहीं जान सारी बीमारियां आपके शरी में आने लगए इसलिए आप देखो alkaline alkaline का आजकल जो माहल है वो इसलिए माहल है कंटिनेशन में खाने पर और जब आप नीद की को लिखाओगे तो दिन में काम कैसे करोगे आपको बच्चा तो उसका mind काम नहीं करा क्योंकि उसको relax करा दी ज कि हम ध्यान में साधना में चले जाते हैं और शरीर में जो इड़ा पिंगला शुष्मिन नाडियां होती हैं वहां पर उड़ जाया आने लगती और दीरे आपके चक्रों का बेदन करके सारे चक्र जागरत हो जाते तो बीमारी तो दूर हटी जाएगी जो शक्तियां आने जो शक्तियों की आप बात कर रहे थे वो धीरे दीरे बहुत सारे कहते हैं ना कि सिद्धियां हो गई वह ऐसी लिए देता है इस यह मिलना जा सारी शक्ति अगर हमाई सहस्तात पर चली जाएं तो इस लिए बात हैं देखता है उस सिद्धियों के रूप में कि कहा आप संसा इन सारी सद्धी है वो शांत रहते हैं तो किसी को जादये नहीं की मालम है अगर सथ यह को सीधे के से इसे साथ में आगे तो पर आधम के लिए बारे में ना ऑन चांच हूं और हो कोड़ेकव के बृएथ को वो जो उठके आपको क्या बताएगा उसके अंदर बहुत सारी जो उर्जाएं वो दीखेंगी लाल प्रकाश, नीला प्रकाश, सपेद प्रकाश, सारे अपने अन्बूती अलग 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 अन्बूती बताता है क्योंकि जब सबकॉंसियस माइंड की पापर जागरत होती है हम दो-चार परसेंट ही ले रहे हैं अगर पूरी जागरत होगी तो फिर तो उसका अनंदी कुछ और है जैसे आपने बात की डाइबिटीज की पेसेंट होते हैं जैनों शोगर होती हो न तो मेडिशिन लेनी पड़ेगी उन पर ये थेरपी कैसे काम परेगी थेरपी से थोड़ी ना उनकी बिमारी ठीक हो जाएगी मैंने बोला आपको पहले डाइबिटीज समझना पड़ेगा है क्या डाइबिटीज का मतलब है कि आपकी जो बीटा सेल्स हैं पेंक्रियाज में वो वर्क नहीं कर पा रहे हैं पूरी इंसुलिन ने निकाल पा रहे हैं ऐसे मैं गहराई में जाओंगो तो बहुत कुछ है सी दूस IPS काई और साहरे मर अब हम क्या कर रहे हैं क्युछ आपने तेखाश भीमारी स्ट्रेस से आरे आप सबसे होते हैं चाहिए लिएा करारा है निकारी ला वर रह ही है क्या शीन अठया चीन है? इसको बीमारी या नहीं आएंगी तो आराम से मस्ट सोता है ये शब्द कहां से आया मस्ट सोता है इसको खुछ नहीं होगा और जो सोई नहीं पा रहा है इसको तो बीमारी स्ट्रेस में तो आएंगी स्ट्रेस के बूल हमारे ब्रेन पे नहीं है स्ट्रेस हमारे हर एक सेल्स के अंदर तक स्ट्रेस जाता है अगर हम उसको रिलेक्स कर देंगे तो क्या होगा कि जो पानी हमारे अंदर जा रहा है सारे अंदर जो हमारे nutrition जा रहे हैं पानी दरीगे तो सेल्स में सेल्स में जाने के बाद में वहाँ पर किंवें कि तो निकलते हैं तो इन बीमारीयां कैसे आती कि स्ट्सट्स बाहर नहीं बाते हैं घर यहां को पर favour कर दिया तो कि आप डायबईटीज के लिए जो इंसुलिन है वह पैदा करो टो मैंने बोला ना जयसा कारेगा वैसा काम करेंगा दूसरा हम पिशेंट को स्ट्रेस-फ्री कर रहें तीसरा हम मैडिटेशन भी करा रहे हैं उसकी लाइफस्टाइल भी चेंज कर वा रहे हैं बहुत सारी कराने से आयेगा उसके ज़्म घाट हैंट सबस्केट कराकि खुख red आपने बटाया कि जो हमारे शक्ति होती है जिसके करते हैं थेल्पि लेरे से क्या होगा तो थेरपी लिने से हमारा हमारी बॉड़ी पर कंट्रोल हो जाएगा बहुत सी चीज होती है जैसे खाने की बात करें अगर डॉक्टर कहता आपको यह नहीं खाना जैसे आज कल मार्केटें बहुत सारी चीज़े आती हैं मैं पता है कि कोल्रींग कीना गलत है हमें पता है मैगी गलत है लेकर फिर भी हम खाते हैं सब खाएंगे तो हम भी खाएंगे तो उन सब चीजों का मतलब हम कंट्रोल कर पा कर देती हैं वापके मन की उचाय जो की कोड़ कर रखा है कि मन ऐसे हम अभी आने वाले समय में खाने के उपर ठेरपी बनाने वाले हैं कि आप नहीं चोड़ पा रहे हो चोड़ना चाहते हैं लेंकिन मन करता है जहां मन करता है मुसको कर सकते हैं यह मेरे पूरा 100 पर से वह आज हमने बात की डॉक्टर साब से बहुत सारी चीजों के बारे हम बात की और बहुत सी ऐसी चीज बताइए जो हम निजी जिन्दी विग अगर हम यूज करें तो हमें कितने फाइदे हो और उनके लिए उन्होंने यह भी बताए कि उनका एक एप है वेफसाइट पी है आप सब्सक्राइब ले सकते हैं अगर आप उस वेपसायट पर लॉगिन करते हैं या फर लागिन करते हैं तो अगर आप हमारे तुरू जाएंगे तो आपको कुछ डिसकाउंट मिलेगा तो अभी अम ब्रोक्टर साब से पूछेंगे कि अगर हमारे तूझ जाते ते कैसे आप कर सकते हैं कैसे आपको डिसकाउंट मुलेगा गूगल प्ले स्टोर पे मर्सी थेरपी सर्च करें यह आजाएगा या वैप साइट के तो जिनके पास में एपल है और आने वाले समय में कुछ महिनों में वह भी आजाएगा है भी आजाएगा मर्सी थेरपी के नाम से आप लॉग इन करें और एन्रॉल जो भी आपको है जो एन्रॉल करेंगे वह 1100 रुपे का हमने रखा है एक साल के लिए और कितने भी कितनी बार सुन सकते हैं पूरा फैमिली सुन सकते हैं किसी को भी सुना सकते हैं कोई दिक्कत नह मैंने कोट बनाया 5555 अगर आप वहां पे कोट डालेंगे तो आपके लिए इस्पेशल टैन परसेंट डिसकाउंट हो जाएगा 990 रुपे एक साल के लिए एक रुपे रोज का अगर तीन लोग भी यूज करते हैं घर में तो एक रुपे रोज का पड़ता है तो इससे इसे खतम कर सकता हूं लेकिन आप जैसा चाहरे हो हम उसको एक हमने उसमें वह भी दिया है कि आप अपने हिसाब से भी कोट करा सकते हैं आपको कोई चीज चाहिए कोई नगेट यह नहीं निकर ला है तो डारेक्टर यहां आकर यह फोन पर भी कर सकते हैं मैं उसके लिए को मैं से 10% का Discount मिलेगा और जिस चीज बारे में आज हमने बात की बहुत सारी चीजे घंक्जाइटी डिप्रेशन किस तरीके साब अपने माइं को कोड कर सकते हो हम माइं को अपने अपोर्डिंग माइं के दोरा हम क्या क्या कर सकते हैं जाता मैं हमारी BODY में जो फमारे व्य तरीके से अपना जो लाइश्टाइल उसे चेंज कर सकते हैं उसे अच्छा बना सकते हैं आज कल आप देख रहे हैं चोटी चोटी बच्चे डिप्रेशन बजा रहे हैं उन सब चीज के लिए आपको इनके आप पर सारी थेरपी मिलेंगी आप अपने बच्चों को डॉक्टर आपका बच्चा चोटा या आपको आपना हैवी डोस ले रहे हो मैडिस्टी ले रहे हो वह बहुत ज्यादा उसके साइड इफेक्ट अभी नहीं तो आगे जाके आपको इससे प्रॉब्लम होगी होगी तो इन सब चीजों के बारे में हमने बात की बाकि अगर आप इनसे मि आप इनसे कंसर्ण कर सकते बहुत सारी चीजह ऐसी होती है कि हम अपनों को ही नहीं बता पाते हमारे जो बहुत क्लोज होते हुं ने कर सकते उनके साथ डिसक्लोज कर पाते वह चीज़ आपwynसे शेयर करें अपनी इनसे बताइए यह और चीज तरीके से अपकी घंप करेंग मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें आप से मिलेंगे अपने नेक्ष व्लॉग में अभी के लिए रादे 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 रादे